I am sure कि अब तक आपने Google merchant account पे अपना account बना कर ये भी देख लिया होगा कि एड्स किस तरीके से बनाई जाती हैं और किस तरीके से अपीर हो रही होती है लेकर एक चीज़ जो बड़ी जरूरी है यहां समझना कि कौन से वो फ्री लांसिंग प्रोजेक्ट्स हैं जो टेक्निकली आपको मिल रहे होंगे Google merchant account के रिलेटेट उस पे आज हम इस सेशिन के तो थोड़े सी नजर डालेंगे और देखेंगे किस तरह की जॉब आपको मिल सक प्रोजेक्ट्स है यहां आप एक्वाइर कर सकते हैं फ्री लांसिंग वेब सेट के ओपर तो आए जरा थोड़ी सी नजर डालते हैं सबसे पहली टाइप जो है जो सबसे मोस्ट कॉमन अपीर होरी होती है फ्री लांसिंग वेब सब वह कि आपको क्लियन्ट कह रहा होगा का भई मेरी प्रोड़क्ट फीड जो है उसको मैनेज कर लो वट अच्छली इस अप्रोड़क्ट फीड न्यूस फीड याद है आपको कौन से प्लैटफॉर्म में हुआ करती है फेस्बुक के ओपर इसी तरीके से गूगल प्रोड़क्ट लिस्टिंग एर्ज जो हैं वो प्र पर हमारे पूरे प्रोड़क्ट केटलॉग को मैनेज करना है विच एक्शली इंटरन इस कॉल्ड प्रोड़क्ट फीड जी गूगल की जबान के अंदर और वो आपको करना पड़ता है आप उसमें जिसमेरे पहले होता है कि इमेज और डिस्क्रिप्शन तो कर रहे होते हैं नेटवर्क के ओपर यानि अपने सर्च नेटवर्क के ओपर प्रोड़क्ट फीड के अलावा जो सेकंड मोस्ट कॉमन प्रोड़क्ट हैं उसको हम कहते हैं गूगल शॉपिंग स्पेशलिस्ट का नाम देते हैं उसे मुराद यह कि क्लाइंट जो है वो आपको कहते हैं आप मेरी केंपेंज को डिजाइन करते हैं मैं आपको यह भी बंदा दे रहता हूँ कि जो प्रोड़क्ट फीड आपको अपड़ेट करता करके देता रहेगा आप सिर्फ मेरी केंपेंड दिजाइन करते हैं तो फिर आप ऐसे स्पेशलिस्ट ओफ गूगल शॉपिंग वेड़ोर को मैनेज करने साथ साथ आपने केमबेंज को भी रन करनी है तो अच्छली वेरी गुड़ बिकॉस यूवल वाइब फुल कंट्रोल अगूगल मर्चंट अकउंट इकॉंट आप तुछ आप तमाम इसकी जो चीजी हैं उसको फिर मेनेज कर रहे होंगे और लास्ट यूस के अंदर जो अक्से कॉमन ली प्रजेक्स आपको मिल रहरे होते हैं उसके अंदर के अपको क्लियन कह रहा होता है कि इफरेंट शॉपिग के प्लैटफॉर्म्स है जिसमें मुस्ट कॉमन हमारे पास दुनिया में eBay है, Amazon है और Shopify है, ये तीन most common online product selling websites हैं ये product selling platforms हैं, कि जो use हो रही है Shopify का शायद आपने कभी नाम नहीं सुनो का, because Shopify is actually not a website which is used to sell a product, it is actually a platform ये selling platform है, दिसको बहुत सारी कंपनियां use कर रही होती हैं अपनी product को बेशने के लिए, वो integrate कर देती हैं अपनी website में, most probably ये आप e-commerce के course में पढ़ेंगे DJ Skills में, और WordPress के course में पढ़ेंगे किस तरह किसे Shopify आपकी website के साथ अटेच हो रही होता है, तो आप इन particular platforms को manage करके, Google का product listing ad का section, ये merchant ground है उसके साथ उसको merge कर रहे होते हैं और ads सला रहे होते हैं, कि जो products in websites पे अपीर हो रही होती हैं ये products भी आपको बहुत common ही मिलते हैं मुझे याद है, एक time हुआ करते हैं जब free dancing website पे Amazon और eBay related projects बहुत हुआ करते हैं कि हमारी ये product की दुकान है, बहुत बड़ी दुकान है, eBay के उपर इसकी ads चलानी है, Google के network को यूज़ करके, तो आप eBay का product listing page यूज़ करे होते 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 है as a learning page और product catalog manage करे होते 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 है Google AdWords के अंदर, ये Google Merchant Account के अंदर के जहां जाके आप product के तमाम description images दे रहे होते होते हैं तो दोस्तों, ये तीन most common type of projects हैं, जो freelancing की दुनिया में आपको उनमें से कोई project मिल जाए and then you will eventually become a Google shopping specialist और पूरी दुनिया में लोगों को help करेंगे उनकी product को advertise करने के लिए